जब आप किसी चीज को काटते हो तो उसे पकड़ कर काटते हो नहीं तो इस तरह वो चीज दूसरी तरफ चल जाती है बट ये बंदा चाकू को सार्प करने में इतना माहिर है कि आपका दिमाग हिला सकता है दरासल वो सबसे पहले चाकू को स्मूथ स्टोन पर कापी समय तक र करता है फिर लास्ट में इसे पॉलिस करता है और अब ये चाकू पहले की तुलना में बहुत ही सार्प हो चुका है और अब वो फिर से चीजों को बिना पकड़े काटना सुरू करता है और रिजल्ट आपके सामने है